आ गई है गर्मियों की मज़ेदार रेसिपी और वो है आम की आइसक्रीम। आम का आइसक्रीम किसे खाना पसंद नहीं है? सबको ही पसंद है। तो आज हम चुटकियों में आइसक्रीम बनाने वाले हैं बहुत ही कम खर्चे की और बिना गैस जलाए। आप देख सकते हैं बिल्कुल सुपर सॉफ्ट आइसक्रीम बन के रेडी होगी और ये बहुत ही कम टाइम में होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की यूज़फुल वीडियो। वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल में पहली बार आ गए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ऐसी मज़ेदार वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। तो यहाँ पर आप आम देख सकते हैं, आम बिल्कुल ही रसीले रसदार और ये चूसने वाले आम हैं, यानी कि आप इसे कट करके नहीं खा सकते, इसे इसी तरीके से थोड़ा सा दबाया जाता है और चूस के खाया जाता है। तो इस वाले आम की आइसक्रीम हम बनाने वाले हैं। ज़्यादातर घरों में इसी तरीके के आम आते हैं और इस सीज़न पे ही मिलते हैं, तो आइसक्रीम बनाकर खाना तो बनता ही है। तो यहाँ मैंने आधा किलो आम ले लिए हैं। आम को हमने बहुत अच्छे से क्लीन कर लेना है, यानी कि बहुत हाथों से ये गुजर के आते हैं, कितने ही लोग इन्हें हाथ लगाते हैं, कभी-कभी तो ये केमिकल में पकाए भी जाते हैं। ये घर का आम है तो यहाँ तो मैं इसे सिर्फ वॉश कर रही हूँ। अगर आप मार्केट से लेकर आ रहे हैं तो बहुत अच्छे से इसे क्लीन करने के बाद में कपड़े से साफ़ कर लेना है। स्किन उतार लिया है मैंने इसका और इसके कट लगाकर मैं इसका जितना पल्प है वो सारा निकाल लेने वाली हूँ। गुठलियाँ हमने हटा देनी है और हम यहाँ पर मिक्सर का जार लेने वाले हैं। यह मिक्सर के जार में मैं कुछ चीज़ें मिलाने वाली हूँ, जैसे कि मेरे पास है यहाँ फिफ्टी ग्राम काजू। आपके पास दूध पाउडर है तो वो आप ऐड कर सकते हैं। मेरे पास अभी काजू को है तो मैंने काजू ऐड किया है। और ये है फ्रेश वाली मलाई, जो दूध के ऊपर जमती है ना, वही वाली मलाई हमने लेनी है। और यहाँ पे लेनी है चीनी अपने स्वाद अनुसार। आपको अगर चीनी का स्वाद थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो आप यहाँ पे घटा बढ़ा सकते हैं। और जो आम की प्योरी है ना, ये हमने इसमें डालना है। यहाँ पर जो मैंने आम की प्योरी है, आधा किलो आम में 100 ग्राम के आसपास तो गुठली और कचरा निकल गया, तो यहाँ लगभग 400 ग्राम के आसपास मैंने आम का पल्प लिया है। तो इसी तरीके से बिल्कुल आपने स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है और आपकी आइसक्रीम सुपर सॉफ्ट बन के रेडी होने वाली है। तो यहाँ पे जो क्रीम है ना, ये फ्रिज में से मैंने अभी अभी निकाली, थोड़ा सा कड़क है तो हम इसका थोड़ा सा टुकड़े कर लेते हैं और इस तरीके से हमने इसे मिला देना है। आप चाहते हैं तो बिल्कुल ही फ्रेश वाली मलाई भी ले सकते हैं, जो अमूल की आती है ना वो वाली भी ले सकते हैं। बिल्कुल ही सॉफ्ट आपकी आइसक्रीम बन के रेडी होने वाली है। और यहाँ पर हम लेंगे एक कप दूध। तो दूध हमें गुनगुना लेना है, एकदम गर्म दूध भी नहीं लेना है और ना ही एकदम हमने ठंडा दूध लेना है। गुनगुना गर्म दूध हमने लेना है। और इसके बाद में मिक्सर के जार को बंद कर देना है और चार से पाँच बार रुकते रुकते हुए हमने इसे अच्छे से घुमाना है, यानी कि ये बहुत अच्छे से पीस जाना चाहिए, इसके अंदर किसी भी तरह के लम्स नहीं होना चाहिए। तो मिक्सर को आपको रोकना है और तीन से चार बार या लगभग पाँच बार तो आपको घुमाना है। सुपर सॉफ्ट आइसक्रीम आपकी बन के रेडी हो जाएगी। अगर आपको किसी तरीके का आइसक्रीम एसेंस इसमें मिलाना चाहते हैं तो वो आप मिला सकते हैं और इलायची पाउडर पसंद करते हैं तो वो भी आप मिला सकते हैं।
यहाँ मैंने आइसक्रीम का बोल लिया है और इसमें हम आइसक्रीम का जो प्यूरी बना के रेडी की है ना, वो थोड़ा थोड़ा हम डालने वाले हैं। आपके पास आइसक्रीम मोल्ड ना हो तो आप इसे दूसरे कंटेनर में भी ट्रांसफ़र करके जमा सकते हैं। जैसे चाय के जो कप होते हैं या डिस्पोजल होते हैं ना, आप उसमें भी आइसक्रीम को अच्छे से जमा सकते हैं। यहाँ मैं आपको आइसक्रीम कंटेनर में जमा के दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से आप आइसक्रीम को जमाएँगे ना तो बच्चे बहुत पसंद करेंगे, क्योंकि मेरे घर में भी छोटे छोटे बच्चे हैं और उनका डेली का ऐसा है कि उन्हें डेली ही आइसक्रीम चाहिए। तो मैं कुछ ना ऐसे छोटे छोटे जुगाड़ करती रहती हूँ जिससे मेरे बच्चों को आइसक्रीम घर पर ही मिलती है और बिल्कुल ही प्योर आइसक्रीम मिलती है, क्योंकि आँखों के सामने हमने इसे बनाया है और ये बहुत ही हेल्दी आइसक्रीम है। इस तरीके से मैंने इसमें आइसक्रीम की जो स्टिक है वो भी इसमें लगा दी है और ये बच्चा हुआ जो बैटर है ना, ये मैं डालने वाली हूँ यहाँ ग्लास में। तो आप इस तरीके का स्टील का ग्लास ले सकते हैं, क्योंकि स्टील की ग्लास में से बहुत जल्दी से आइसक्रीम बाहर आ जाती है। तो इस तरीके से ना आपके पास अगर आइसक्रीम मोल्ड ना हो तो आप ग्लास में भी जमा सकते हैं। तो ये वाला ट्रिक भी ना आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे कर दिया है। ज़्यादा हमने हिलाना नहीं है, इसके अंदर छोटे छोटे से बबल्स बन के रेडी हुए हैं तो वो हमने ख़त्म नहीं करना है, जिसकी वजह से हमारी जो आइसक्रीम है ना वो सॉफ्ट बन के रेडी होगी, इसलिए हमने इसे मिक्सर में घुमाया है। तो इस तरीके से अगर आपके पास कवर नहीं हो एल्यूमिनियम फॉइल पेपर का तो आप किसी कैप का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने एक शॉर्ट्स वाले छोटे गिलास में भी इस तरीके से आम की आइसक्रीम वाली प्यूरी डाली है। आप इसे ठंडा करके ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, जैसे भी चाहे आप इसे खा सकते हैं। तो मैंने बढ़िया से इसे इस तरीके के छोटे छोटे ग्लास वाले शॉर्ट्स वाले जो ग्लास होते हैं ना, इसमें भी डाला है। तो इसे मैं अच्छा से ठंडा कर लूँगी लगभग एक घंटा, उसके बाद में हम इसे फ्रिज से निकाल के सर्व करेंगे। तो यहाँ जो आइसक्रीम के मैंने इसे सेट किया है तो लगभग मैंने पाँच घंटे का टाइम दिया है और आप चाहते हैं तो पूरी रात भर का भी टाइम दे सकते हैं। मैंने यहाँ आइसक्रीम को पूरी नाइट के लिए फ्रिज में रखा था और आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसे कुछ इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा घुमाएँगे और ये आराम से निकल जाने वाली है। ऐसा नहीं कि ग्लास में से निकलने वाली नहीं है, बहुत आसान तरीके से ये निकल जाती है। बस आपको हाथों से कुछ इस तरीके से घुमाना है और अच्छी धार वाला चाकू आपने ले लेना है और अच्छे से इसे इस तरीके से दबाते हुए काट लेना है। ये बहुत सॉफ्ट बन के रेडी हुई है। हमने इसमें काजू और जो दूध मलाई मिलाई है ना, उसकी वजह से ये बहुत आसानी से कट जाएगी। आप बर्फ़ को काटने जाएँगे तो बर्फ़ नहीं कटेगा, पर इस तरीके से आप ये ड्राई फ्रूट ऐड करके बनाएँगे ना तो ये बहुत आसानी से कट जाने वाली है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सुपर सॉफ्ट आइसक्रीम बन के रेडी हो गई है। मेरे बच्चों को तो ये बहुत पसंद आई है, तो एक बार ना आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। गर्मियों की सीज़न में ये वाले आइसक्रीम तो बनाना बनता ही है। आपके पास ड्राई फ्रूट है ऊपर से तो वो आप इस पर डाल सकते हैं और ये देखने में जितनी सुंदर लग रही है, ये खाने में भी उतने ही स्वादिष्ट है। तो ये तो आइसक्रीम हमारी बन के रेडी हो गई है।
और इसी तरीके से हम ये वाली आइसक्रीम भी देख लेते हैं। वाह, ये आइसक्रीम भी देखने में भी बढ़िया अच्छी लग रही है और अच्छे से सेट भी हो गई। बच्चे बहुत ही स्वाद लेके ना खाने वाले हैं। चलिए आइसक्रीम को चेक कर लेते हैं ये कितनी सॉफ्ट है। तो मैं यहाँ से फिंगर से घुमा रही हूँ और आप देख सकते हैं बिल्कुल ही मार्केट जैसी आइसक्रीम हमारी बन के रेडी हुई है और ये बहुत ही सॉफ्ट बन के रेडी हुई है। तो वीडियो आपको कैसा लगा है, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले यूज़फुल वीडियो में। देखने के लिए आपको बहुत सारा धन्यवाद।